फ्रेंट्स, इमोजी तो आप लोगों में से काफी ज़्यादा लोग यूज़ करते ही होंगे, लेकिन इमोजी का मतलब क्या है? और यूटूब में सबसे ज़्यादा डिसलाइकर वीडियो कौन सा है? ऐसे ही 15 अननोड फैक्स आप लोग इस वीडियो में जानने वाले हों। आप लोग पहले इस इमेज को ठीक से देखों। क्योंकि यह बिल्डिंग है और इसके उपर घर बनाय हुआ है यह बिल्डिंग्स चाइना में है और यह शापिंग मॉल्स है फ्रेंट्स हम नॉर्मली हमारे हाटबीट रेट होती है 60 से लेके 100 तक लेकिन हमिंग बर्ड यह जो वर्ल्ड स्मॉलेश्ट बर्ड है ना इसका हाटबीट रेट होती है 1000 पर मिनिट मतलब की एक मिनिट में 1000 बार इसका हाटबीट रेट है फ्रेंट्स जड़ा आप लोग इस इमेज को ठीक से देखिना और इस इमेज में रहने वाले अनिमल क्या है अगर आपको पता चला तो विडियो पास करके नीचे कोमेंट कीजिए अगर आपको पता नहीं है तो मैं ही बता देता हूँ यह है एक बेर अगर हम लोग बेर के उपर रहने वाले बाल को अगर ठीक से निकाल दे तो यह कुछ ऐसा दिखेगा दिखने में चुहे जैसा लगता है न यह जो स्टार फिश होते हैं न यह दुनिये के सबसे किया जाए तो वह भीर से ग्रो हो जाता एक्श्वली अगर एक श्टार फिश अगर उनके बॉड़ी पूरा भी कर जाए ना तो छोटा से आद्म से पूरा बॉड़ी को रिजेनरेट कर सकता है हमें सलाइवा यानि की लार के बिना किसी भी फुड का टेस्ट नहीं आता है एक बार USA ने 1962 में स्पेस में एक आटमिक बाम को ब्लैस्ट किया था वो आटमिक बाम किरोशिमा नागसके से भी 100 ताइम्स मोर पाउर्फुल था अगर यही बाम अगर धर्थी पर फोटा होता क्या होता निजिक कमेंट किजिए प्रेंट समय से काफी ज़्यादा लोग ट्विटर यूज़ करते होंगे लेकिन ट्विटर के उपर रहने वाले बर्ड का भी एक नाम है उस बर्ड का नाम है लैरी लैरी एकवोफोबिया इसका मतलब है फियर आफ वाटर मतलब की पानी से डरना इसे कहते हैं एकवोफोबिया आप लोग कहोगे की पानी से कौन डरता है वो तो हम लोग रोज पानी पीते हैं लेकिन पानी का मतलब सिर्फ पीने वाले पानी नहीं जो समुंदर में होता है और ले इसलाइक्ड वीडियो है यूटूब रिवाइन 2018 इसमें पूरे 18 मिलियन डिसलाइक्स है इसमें पूरे 212 मिलियन व्यूस थे और 2.9 मिलियन लाइक्स थे इमोजी तो आप लोगों में से काफि जाद लोग यूज करते ही होंगे वाट्सब में चैटिंग करने के लिए टेकिन इमोजी का मतलब क्या है इमोजी का मतलब है जापने इस लैंग्विश से आया हुआ इंड मोजी इसका मतलब है पिच्चर एंड कैरेक्टर अगर आपको यह वाली वीडियो पसंद आई तो लाइक किजिए इस अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ शेर किजिए थैंक्स फर वाचिंग